प्यारे दोस्तों, uLtimate Gyan में आपका हार्दिक स्वागत है। जय माता दी। दोस्तों, बताने जा रहे हैं आपको कि बिना kundali के जाने आप अपने isht dev को। आप सोच रहे होंगे कि बिना janm kundali के हम isht dev को कैसे जानेंगे। दोस्तों, भले ही यह बात सत्य रही हो कि janm kundali देखकर isht dev को अनुमान से नहीं स्पष्ट रूप से भी बताया जा सकता है, लेकिन दोस्तों कई बार अपने isht dev का नाम इस प्रकार से आता है जो हमारा मन स्वीकार नहीं करता। यदि उनके बताए मार्ग से हम स्वीकार भी कर लेते हैं तब उन में हमारा मन लग नहीं पाता। तब दोस्तों जब मन ही नहीं लगता तो आप उनकी पूजा अर्चना और साधना भी भली प्रकार से नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, हम बताने जा रहे हैं आपको कि किस प्रकार से जानेंगे आप अपने isht dev को। दोस्तों, बहुत सी विधियां होती हैं। कोई मस्तक की रेखा देखकर बता देता है, कोई हस्त रेखा देखकर बता देता है, कोई janm kundali से बता देता है, लेकिन दोस्तों बात वहीं की वहीं रहती है। हम आपको बताते हैं जिसे आपका दिल स्वीकार करे। दोस्तों, आठ दस अपने देवों की यदि अलग-अलग फोटो हैं तब आप देखेंगे कि एक फोटो पर आपका अत्यधिक मन लगता है। दोस्तों, ऐसा क्यों होता है? कई बार आपने देखा होगा जब आप फोटो खरीदने जाते हैं अपने देवों की तो सबसे पहले उसी फोटो का नाम लेते हैं जिस फोटो पर आपका दिल लगा था, और वही फोटो खरीदते हैं। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? दोस्तों, आपने देखा होगा कि कई बार हमारे जब कोई काम बन नहीं पाते हैं, अटक जाते हैं, या हम किसी काम को अपने देव से करवाना चाहते हैं, तब केवल एक ही नाम हमारे मुख पर आता है और हम उसी देव की अर्जी या अरदास लगाते हैं। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब भी आप किसी गहन मुसीबत में फंस जाते हैं, ऐसे संकट में फंस जाते हैं जिससे उबर नहीं पाते, निकल नहीं पाते, तब आप अपने एक ही देव को याद करते हैं। दोस्तों, ऐसा क्यों होता है? बस दोस्तों, अब हमें बताने की आवश्यकता नहीं है कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि वही आपके isht dev होते हैं। बस दोस्तों, जान जाएंगे आप स्वयं ही दोस्तों, जब आप जान जाते हैं अपने इष्ट देव को, तो अपने इष्ट देव से मन चाहे फल की प्राप्ति कर सकते हैं। पिछले जन्म की कर्म ही दोस्तों संस्कार बनते हैं और यही संस्कार हमारे सूक्ष्म शरीर के साथ इस स्थूल शरीर में प्रवेश करते हैं। इन्हीं संस्कारों के साथ आते हैं दोस्तों अपने इष्ट देव, जो कि जन्म जन्मांतर का साथ होता है। दोस्तों, ये हमारे मन से, विचारों से सदा जुड़े रहते हैं। बस दोस्तों, जब आप जान ही गए हैं तब देरी किस बात की। किसी भी प्रकार की विपत्ति में आप इन्हें याद कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का कार्य करवाने के लिए आप अपनी अर्जी और अरदास इन पर लगा सकते हैं और मन चाहे फल की कर सकते हैं प्राप्ति। तो अपने जीवन को सुखमय बनाइए और अपने इष्ट देव को अपने मन से ज्ञात कीजिए। तो कैसा लगता है दोस्तों आपको अपना यह प्रोग्राम? यदि आपको पसंद आता है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे दोस्तों अगले अंक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।